Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस आज मैं आपके साथ फाइव स्टॉक डिस्कस करने वाला हूँ जिसमें कि काफ़ी अच्छी पोटेंशियल बन रही है और इसमें बाइंग के बाद एक अच्छी प्रॉफिट बनाई जा सकती है। तो गाइस ये साल यानी कि 2024 आपके लिए एक बेटर अपॉर्चुनिटी ये stocks लेकर आई है। आपके पोर्टफोलियो में ये फाइव stocks अगर रहते हैं तो एक अच्छी प्रॉफिट आपको देखने को मिल सकती है। तो गाइस आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो में भी ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड करें, एनालाइज करें, उसके बाद बाई करें। मैं आपको बता दूं, मैं यहाँ पे कोई बाई सेल का रिकमेंडेशन आपको नहीं कर रहा, आपको अपने एनालिसिस और अपने रिस्क रिवॉर्ड को देखते हुए ही स्टॉक को बाई और सेल करनी है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप इसी तरह के पर्सनल स्टॉक चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram Channel का लिंक दे रखा है और उधर एक WhatsApp नंबर भी दे रखा है। अगर आपको कोई पर्सनल मैसेज हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए आइए जानते हैं वो कौन सा स्टॉक्स है जिसमें कि ये पोटेंशियल्स बन रहे हैं। तो गाइस फर्स्ट स्टॉक का नाम है S J V N limited, जो कि इसकी प्राइस की बात करें तो ये हंड्रेड रुपीज़ पे ट्रेड कर रही है और आप देख सकते हैं ये जो है two minus two point two zero percent से इस लास्ट ट्रेडिंग सेशन में गिरावट देखने को मिली है। यह stock B S E N S E दोनों में ट्रेड करता है। इस स्टॉक की मार्केट कैप आप देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे thirty nine thousand three hundred ninety six crore rupees की मार्केट कैप नजर आ रही है। करंट प्राइस ये हंड्रेड रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है और fifty two week under high one hundred five का और फिफ्टी टू वीक अंडर लो देखें तो थर्टी पॉइंट फोर जीरो का देखने को मिल रहा है, यानी कि ये अपने रेसिस्टेंस के आसपास ट्रेड कर रहा है। इसमें बाइंग कहें तो की जा सकती है, अच्छी प्रॉफिट मिल सकते हैं। आगे बढ़े और देखेगा तो आप देख सकते हैं कि इसका जो है स्टॉक पी जो कि थर्टी एट का रहा है, जो कि इंडस्ट्री पी ट्वेंटी टू पॉइंट टू से थोड़ा ऊपर है और जो कि बुक वैल्यू के अनुसार देखा जाए तो बुक वैल्यू से भी काफ़ी ऊपर जो है इसकी प्राइस ट्रेड कर रही है। तो गाइस रेसिस्टेंस पे है और रेसिस्टेंस पे ट्रेड कर रही है तो आप इसे एनालाइज कर सकते हैं चार्ट पे। अगर इसको ब्रेक करके निकलता है तो एक अच्छी प्रॉफिट देखने को मिल सकती है। आगे बढ़ेगा तो देखें तो ये स्टॉक की बात करें अगर तो ये डिविडेंड पे आउट जो कर रही है वो fifty one point two percent की डिविडेंड पे आउट कर रही है और डिविडेंड यील्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं one point seven two percent की नजर आ रही है। स्टॉक की फेस वैल्यू देखें तो गाइस टेन रुपीज़ की देखने को मिल रहा है, यानी कि आने वाले समय में इसमें काफ़ी अच्छे स्प्लिट के चांसेस देखने को मिल सकते हैं। आर ओ सी देखें गाइस तो nine point two seven percent की और आर ओ ई देखें तो टेन पॉइंट थ्री परसेंट की देखने को मिल रही है। प्रमोटर्स होल्डिंग आप देख सकते हैं eighty one point eight percent की, F I holding one point six eight percent की, D I holding five point nine seven percent की और पब्लिक होल्डिंग देखें तो टेन पॉइंट फाइव परसेंट की नजर आ रही है। इस कंपनी के ऊपर अगर डेट की बात करें तो seventeen thousand fifty eight crore rupees debt है और कंपनी ने पिछले लास्ट ईयर में six hundred ninety six crore rupees की डिविडेंड पे आउट भी की है। कंपनी की प्लेस परसेंटेज जीरो है, जो कि काफ़ी बेटर मानी जाती है। फिलहाल इसके सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ में देखें देखें तो थोड़ी जो है गिरावट नज़र आ रही है, तो इसमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। आने वाले समय में एक अच्छी बाइंग की जा सकती है। तो गाइस बेटर स्टॉक्स है, आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं।
तो गाइस नेक्स्ट स्टॉक का नाम है Indian renewable energy development agency limited, यानी कि I R E D S E. तो गाइस अगर देखें तो गाइस आप देख सकते हैं इस कंपनी का अगर शॉर्ट नेम बोले तो एरेडा, यानी कि एनएसई में एरेडा के नाम से ये लिस्टेड है। तो ये एनएसई और बीएसई दोनों में ट्रेड करता है। इसकी प्राइस जो 120 पे ट्रेड कर रही है और minus one point eight nine percent के लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो है गिरावट देखने को मिली है। चलिए अगर डिटेल्स की अगर इसकी बात करें तो गाइस आप देख सकते हैं ये जो है मार्च 1987 में इनकॉर्पोरेट हुई थी और देखेंगे तो इसकी मार्केट कैप जो है thirty two thousand one hundred nineteen crore rupees की इसकी मार्केट कैप देखने को मिल रही है। तो वही अगर कह सकते हैं तो इसकी अगर डेट की बात करें तो ये forty thousand one hundred sixty five crore की डेट है और कंपनी की प्राइस वन ट्वेंटी और फिफ्टी टू वीक अंडर हाई आप देख सकते हैं वन ट्वेंटी सेवन और फिफ्टी टू वीक अंडर लो देख सकते हैं फिफ्टी रुपीज़ की है। यानी कि लगभग देखें तो ये भी एक रेसिस्टेंस पे ट्रेड कर रही है। तो वही इसमें अच्छे अच्छे मौके मिल सकते हैं, आपको फोकस बनानी चाहिए। डिविडेंड की बात करें तो पिछले ईयर में कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं की थी। कहे तो कहीं ये कंपनी नई नई लिस्ट हुई है, इसमें काफ़ी अच्छी मूवमेंट देखने को अभी भी मिल रही है। कंपनी के प्लेस परसेंटेज जीरो है, प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो thirty six point five percent की और सेल्स ग्रोथ देखें तो twenty one point eight percent की नजर आ रही है। डिविडेंड की बात करें तो कंपनी अभी फिलहाल कोई डिविडेंड पे आउट नहीं कर रही। कंपनी के फेस वैल्यू दस रुपीज़ की नजर आ रही है। आर ओ सी देखें तो eight point one seven percent की और आर ओ ई देखें तो फिफ्टीन पॉइंट फोर परसेंट की नज़र आ रही है। फिलहाल ये स्टॉक पी देखा जाए तो थर्टी सेवन पॉइंट थ्री की नज़र आ रही है, जो कि इंडस्ट्री पी सेवनटीन पॉइंट नाइन यानी कि लगभग एटीन से आपको लगभग दुगने पे देखने को मिल रहा है। तो गाइस इसमें फोकस बनाई जा सकती है। स्टॉक जो है थोड़ी ओवर वैल्यूड देखने को मिल रही है। तो गाइस फिर भी कहें तो काफ़ी अच्छी मूवमेंट बनाती नजर आ रही है, अच्छे प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और एक रेसिस्टेंस बना रहा है, तो वहाँ से अगर मूव करता है तो एक बेटर प्रॉफिट आपको मिल सकती है, तो फोकस बनाई जा सकती है। नेक्स्ट स्टॉक की अगर बात करें गाइस तो नेक्स्ट स्टॉक का नाम है I R F C यानी कि Indian railway finance corporation limited. बात करें गाइस तो ये जो है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में eight point nine seven percent से पॉजिटिव रहा है और इसकी प्राइस जो है वन फोर्टी टू पे ट्रेड कर रही है। फिफ्टी टू वीक अंडर हाई आप देख सकते हैं वन फोर्टी सिक्स की और फिफ्टी टू वीक अंडर लो देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर की, यानी कि ये भी एक रेसिस्टेंस पे ट्रेड कर रहा है। ये stock B S C N S C दोनों में ट्रेड करता है। नाइनटीन एटी सिक्स की इनकॉर्पोरेट हुई ये कंपनी, काफ़ी अच्छी इसकी मार्केट कैप नजर आ रही है one lakh eighty five thousand two hundred seventy two crore की। और कंपनी के ऊपर डेट देखेगा तो यहाँ पे आप फिलहाल फोकस ना करें तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि ये एक आप कहें तो फाइनेंशियल कंपनी देखने को मिल रही है, तो इसमें आपको डेट ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। बात करें तो स्टॉक पी जो है थर्टी पॉइंट सिक्स की नज़र आ रही है, जो कि इंडस्ट्री पी सेवनटीन पॉइंट नाइन से आपको कम नज़र आ रहा है, यानी कि देखेगा तो इंडस्ट्री पी से ये स्टॉक थोड़ी ओवर वैल्यूड देखने को मिल रही है। स्टॉक की अगर आर ओ सी ई की बात करें तो five point three two percent की, आर ओ ई देखें तो फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट की, और इसकी अगर फेस वैल्यू देखें तो टेन रुपीज़ की नज़र आ रही है, यानी कि इसमें भी काफ़ी अच्छे स्प्लिट के चांसेस बनती नज़र आ रही है।
गाइस अगर इसके प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो 86.4% की promoter holding, F I holding 1.14% की, डी आई होल्डिंग 1.63% की और पब्लिक होल्डिंग 10.9% की देखने को मिल रही है। कंपनी ने पिछले लास्ट ईयर में जो है 19.60 करोड़ रुपीज़ का डिविडेंड प्रोवाइड की थी और अभी जो है कंपनी 30.9% की डिविडेंड पे आउट कर रही है, जो कि डिविडेंड यील्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं 0.98%। कंपनी की प्लस परसेंटेज जीरो है, जो कि काफ़ी बेटर मानी जाती है। फिलहाल इसके प्रॉफिट ग्रोथ में थोड़ी निगेटिव नज़र आ रही है, लेकिन सेल्स ग्रोथ काफ़ी अच्छी नज़र आ रहे हैं। तो इस इसमें भी काफ़ी अच्छी मूवमेंट देखने को मिल रही है। आने वाले समय में एक अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है। ये भी एक रेसिस्टेंस पर ट्रेड कर रही है, तो थोड़ी ब्रेकआउट का आप वेट करें, ज़्यादा बेटर होगा। अगर ब्रेकआउट के ऊपर ट्रेड करते रहे तो एक अच्छी प्रॉफिट बाइंग के बाद देखने को मिल सकती है। तो आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। मैं आपको फिर से बता दूं, मैं यहाँ पे कोई बाई सेल का रिकमेंडेशन आपको नहीं कर रहा, आपको अपनी एनालिसिस और अपने रिस्क रिपोर्ट को देखते हुए ही स्टॉक को बाई करनी है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस नेक्स्ट स्टॉक का नाम है एपटेक लिमिटेड। गाइस अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये जो इसकी प्राइस है 285 पे ट्रेड कर रही है और ये लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखें तो minus one point nine one percent की गिरावट स्टॉक में देखने को मिली है। ये स्टॉक जो है B S E N S E दोनों में ट्रेड करता है। करंट प्राइस 285 की रही है और इसकी मार्केट कैप देखें तो 1655 करोड़ की देखने को मिल रही है। 52 वीक अंडर हाई आप देख सकते हैं 423 की, 52 वीक अंडर लो देखें तो 221 की देखने को मिल रही है। डिविडेंड पे आउट की बात करें तो ये कंपनी 36.7% की डिविडेंड पे आउट कर रही है। प्रॉफिट ग्रोथ 33.2% की और सेल्स ग्रोथ 73.1% की देखने को मिल रही है। स्टॉक की आर ओ सी देखें तो 35.1% की और आर ओ ई देखें तो 29% की नजर आई, जो कि काफ़ी बेटर है। फेस वैल्यू टेन रुपीज़ की, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। डिविडेंड यील्ड 1.49% की नजर आ रही है। तो गाइस सारे ही फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रहे हैं इन सारे स्टॉक्स की। तो गाइस इसे वॉचलिस्ट में ऐड किया जा सकता है। प्रमोटर्स होल्डिंग बात करें तो 47.7% की, एफ I holding 1.51% की, डी आई होल्डिंग 1.10% की और पब्लिक होल्डिंग 50% की देखने को मिल रही है। तो गाइस सभी ने काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट की है। इसकी अगर बात करें डेथ की तो 21 करोड़ कंपनी के ऊपर डेथ है, यानी कि देखें तो गाइस ऑलमोस्ट ये कंपनी डेथ फ्री नजर आ रही है। डिविडेंड की बात करें गाइस तो पिछले लास्ट ईयर में इस कंपनी ने 24.8 करोड़ रुपीस की डिविडेंड प्रोवाइड की थी। कंपनी की प्लेस परसेंटेज जीरो है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। कंपनी की स्टॉक पी देखें तो 22.6 की और जो कि इंडस्ट्री पी से कंपेयर की जाए तो 32.4 से आपको कम नजर आ रहा है, यानी कि अंडर वैल्यूड स्टॉक देखने को मिल रही है। तो गाइस 52 वीक हाई काफ़ी ऊपर रहा है और काफ़ी अच्छी प्राइस पर ट्रेड कर रही है, तो इसमें एक बाइंग की जा सकती है। आपको एक 52 वीक के पास अच्छा टारगेट नज़र आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हुए लास्ट स्टॉक की तरफ देखते हैं, जो कि आपके लिए एक बेटर अपॉर्चुनिटी इसमें भी हो सकती है। तो गाइस इस स्टॉक का नाम है फिनोटेक्स केमिकल लिमिटेड FCL। इसकी अगर बात करें एनएसई में जो है FCL नाम से ये लिस्टेड है। ये BSE NSE दोनों में ही ट्रेड करती है। इसकी प्राइस जो रही है थ्री हंड्रेड थर्टी फोर रुपीज़ पर ट्रेड करती हुई देखने को मिल रही है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में minus three point four eight percent की इसमें गिरावट देखने को मिली। इस स्टॉक की अगर बात करें तो डिविडेंड जो है टेन परसेंट की डिविडेंड पे आउट कर रही है। इसकी प्रॉफिट ग्रोथ 39.4% की और सेल्स ग्रोथ 5.561% की देखने को मिल रही है।
मार्केट कैप आप देख सकते हैं three thousand seven hundred five crore की देखने को मिल रही है, जो कि इसकी करंट प्राइस से अगर फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तो गाइस आप देख सकते हैं थ्री हंड्रेड नाइन्टी टू की इसकी जो है हाई रही है, यानी कि एक रेसिस्टेंस वहाँ पे भी बन रही है। अगर इसके ऊपर ट्रेड करने लगे तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इसमें भी हो सकती है, तो आपको फोकस बना के रखना चाहिए। फिफ्टी टू वीक अंडर लो देखें तो टू हंड्रेड थ्री का देखने को मिल रहा है। स्टॉक की अगर स्टॉक पी देखें तो थर्टी फाइव पॉइंट टू की, जो कि इंडस्ट्री पी थर्टी फाइव पॉइंट फाइव के आसपास नजर आ रहा है, यानी कि काफ़ी अच्छी स्टॉक प्राइस पे ट्रेड कर रही है। आर ओ सी देखें तो थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट की, आर ओ ई देखें तो twenty eight point nine percent की, और जो कि फेस वैल्यू भी दो रुपीज़ की नजर आ रही है, यानी कि क्या है तो काफ़ी अच्छी इसकी आर ओ सी और आर ओ ई देखने को मिल रही है, बेटर मानी जाती है। प्रमोटर्स होल्डिंग देखेगा तो सिक्सटी फाइव परसेंट की, F I holding zero point eight two percent की, D I holding three point six nine percent की और पब्लिक होल्डिंग देखें तो थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट की नजर आ रही है, जो कि बेटर देखने को मिल रही है। इस कंपनी के ऊपर डेट वन पॉइंट सेवन एट करोड़ की, यानी कि लगभग डेट फ्री स्टॉक नजर आ रही है। कंपनी के पास अगर देखें तो कंपनी ने पिछले लास्ट ईयर में eight hundred sorry eight point eight six crore rupees की जो है डिविडेंड प्रोवाइड की थी और प्लस परसेंटेज देखें तो जीरो है, जो कि काफ़ी बेटर मानी जाती है। तो गाइस सारे ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है स्टॉक्स, तो इसमें बाइंग की जा सकती है। फिलहाल आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड करके रखें और इसमें बाइंग के लिए आप इसे एनालाइज करते रहें। अगर आपको इस स्टॉक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगी। सो गाइस मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा, तो आप हमें कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें अगर आपको कोई डाउट्स हो तो। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.